हाय, जय हिंद दोस्तों, कैसे आप लोग? मैं हूं आपका अपना डॉक्टर DR NAVNEET KALRA और आप सभी को 15 अगस्त की स्वतंत्रता दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। और चलो, और प्रे करता हूं कि ये 15 अगस्त कोरोना को अपने साथ ले जाए। अ, अगले 15 अगस्त पे हम कोरोना फ्री हों। आज़ादी तो मिल चुकी है, लेकिन इस कोरोना से आज़ादी कब मिलेगी, बस यही सबसे बड़ी प्रे है। और इसके खिलाफ लड़ रहे हैं हम सब, और लड़ना भी होगा सबको मिलके। ठीक है, भाषण ज़्यादा हो गया है, अब आता हूँ काम की बात पे, गुड न्यूज़ पे। अ, गुड न्यूज़ ये है कि 36,000 केसेस आए हैं, 37,900 रिकवर हुए हैं, 36,000 आए हैं, 38 के आसपास रिकवर हुए हैं 1000 के, 491 डेथ हुई हैं, three point two nine, sorry, three point seven nine lakh active cases बचे हैं। तो 1 करोड़ वैक्सीन लग गई हैं, 46% अभी, अ, एक डोज लगी है, 13% को 2 डोज लगी हैं। तो बल्ले बल्ले शाबा शाबा, धीरे धीरे कारवां आगे बढ़ता जा रहा है और बिना वैक्सीनेशन के अभी कुछ भी कह पाना मुश-, मुश्किल है। आज आपको एक, अ, गुड न्यूज़ दूंगा, क्योंकि बहुत सारे लोग जो है ना, बड़े विद्वान, बड़े बड़े विद्वान भविष्यवाणियां कर रहे थे कि अगस्त के और बड़े बड़े आईआईटी के जो, अ, वो थे बड़े बड़े चैंपियन कि अगस्त में ये वेव शुरू हो जाएगी, सेकंड वीक में शुरू हो जाएगी, अक्टूबर, सितंबर अक्टूबर में पीक आएगा, एक दिन में इतने लाखों के पेशेंट आएंगे। और मैंने ये भी बोला, लेकिन मैंने बोला था कि अभी मुझे दूर दूर तक कोई थर्ड वेव नज़र नहीं आ रही है। ठीक है, आ सकती है, हम ये नहीं कह रहे, लेकिन बहुत, अ, ज़्यादा सीवियर नहीं होगी। लेकिन इसका प्रेडिक्शन कर पाना कि अगस्त में आ जाएगी, सितंबर में आ जाएगी, अक्टूबर में आ जाएगी, नवंबर में आ जाएगी, भाई किसी को कुछ नहीं पता, घंटा किसी को कुछ नहीं पता, सच बता रहा हूँ। आएगी नहीं आएगी ये भी नहीं पता, ठीक है। बड़े लोग बड्डी गल्लां, सानू की, छोटे लोगों की सुनता कौन है। मनु कह रहा था, आगे चलता हूँ। तो ज़्यादातर केसेस केरला से आ रहे हैं। केरला में हालांकि केसेस कम हुए हैं, नॉर्थ ईस्ट में भी केसेस कम है, इसलिए शायद इंडिया का ग्राफ अब नीचे आता जाएगा। केरला में 19,000 केसेस आए हैं, 105 डेथ हुई है। महाराष्ट्र में 5,783 डेथ हुई है, एक सौ, अ, पाँच हज़ार सात सौ तिरासी केसेस आए हैं, एक सौ उनासी, वन सेवेंटी नाइन डेथ हुई है। तमिलनाडु में 1900, कर्नाटका में छः सोलह सौ, आंध्रा में 1500, ओडिशा में 1100 और हमारी मिष्टी दोई में, अ, यार हमारा कोलकाता में, अगर तुमने इस बार मेरी कॉल काटे फिर देखो, 15 अगस्त में तो मत काटा करो यार। कोलकाता में 705, आसाम में 755 और मेघालय में 343 और मिजोरम में 524, त्रिपुरा में 137। तो अब आते हैं उन राज्यों में जहाँ पे बहुत ही अच्छे हालात बन चुके हैं। उत्तर प्रदेश, हमारा उत्तर प्रदेश 42 केसेस, दिल्ली 50 केसेस, और राजस्थान चौदह केसेस, वाह। गुजरात पच्चीस केसेस, मध्य प्रदेश सोलह केसेस, हरियाणा चौदह केसेस, बिहार उनतालीस केसेस, पंजाब पचास केसेस, जम्मू झारखंड अट्ठाईस केसेस, उत्तराखंड उन्नीस केसेस, जम्मू कश्मीर एक सौ पैंतीस केसेस, हिमाचल दो सौ चौरासी केसेस, गोवा, अरे वाह गोवा अट्ठासी केसेस, और चंडीगढ़ में नहीं सॉरी छत्तीसगढ़ में इक्यासी केसेस। तो ये था आ, दुनिया का हाल। अब दिल्ली की बस आज ना जाए ऐसा हो नहीं सकता। और दिल्ली की बस कहाँ जाएगी? दिल्ली की बस नेचुरली वहाँ वहाँ जाएगी। आ, मुझे लगता है आज की दिल्ली की बस लाल किला जानी चाहिए झंडा फहराने के लिए। चलो चलो चलते हैं। पहले दिल्ली की बस को घुमाता हूँ यहाँ पे, जहाँ जहाँ केसेस नहीं आए हैं, जहाँ पे डेथ नहीं हुई है। और दिल्ली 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 राजस्थान, दिल्ली गुजरात, दिल्ली एमपी, दिल्ली बिहार, दिल्ली झारखंड, दिल्ली उत्तराखंड, दिल्ली जम्मू कश्मीर, दिल्ली गोवा। तो जाके हुआ ओ कोई ना, ओ कोई ना, ओ कोई ना, ओ भले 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 भले, आऊँ आहूँ ऊ आऊँ आहूँ ऊ आऊँ आहूँ ऊ आऊँ आऊँ आहूँ ऊ आऊँ आहूँ ऊ आऊँ आहूँ ऊ आऊँ। यस, तो आऊँ इस पंद्रह अगस्त पे मैं आऊँ या ना आऊँ। तो दिल्ली की बस अब चलती है आ, लाल किले की ओर। जी हाँ, लाल किला देश की आज़ादी का एक प्रतीक है, जहाँ से पंद्रह अगस्त को, चलो अब तो सुबह देख लिया होगा आपने, तो चल ले चलूँ लाल किले पे। <laughs> फिर कहीं मेरी बस भी ट्रैक्टर की तरह से टूट गई तो बड़ा खतरनाक है लाल किले जाना, परमिशन लेनी पड़ेगी मेरी बस को एक्चुअली लाल किले पे जाने के लिए, तो इसलिए आज मैं नहीं जाता हूँ, ठीक है। तो फिर भी देश के वीरों के नाम मेरा सलाम। चलो अब आते हैं काम की बात पे। प्राइवेट हॉस्पिटलों ने अब बोला है जी, क्योंकि वैक्सीनेशन कम हो रहा है, वो कह रहे हैं जी हमें घर घर जाके वैक्सीनेश वैक्सीनेशन करने की इजाज़त दी जाए। लेकिन प्रॉब्लम क्या होगी कि वैक्सीनेशन के बाद आधा घंटा वहाँ रुकना पड़ता है, क्योंकि कोई साइड इफेक्ट ना हो जाए, तो क्या हॉस्पिटल वाले रुकेंगे आधा घंटा? इस तरह से तो पूरे दिन में तुम दस वैक्सीन ही लगा पाओगे, या स्टाफ बहुत ज़्यादा चाहिए, तो ये थोड़ा सा टेढ़ा काम है। या फिर है कि लगा के निकल लो, चालू काम, जिसमें महारत हासिल है हम लोग इंडियन को। और <clears throat> इंग्लैंड में 16-17 वाले साल के जो टीनेजर्स हैं उनको भी अगस्त में वैक्सीन लगनी शुरू हो जाएगी, तो ये अच्छी खबर है, क्योंकि कहीं से भी अच्छी खबर आएगी वो सबके लिए अच्छी बन जाती है थोड़े दिनों बाद। यूएस में एक ही दिन में एक मिलियन यानी 10 लाख वैक्सीन लगाने का रिकॉर्ड कायम हुआ है। अर्ली जुलाई के बाद ये पहली बार ऐसा हुआ है कि एक ही दिन में 10 लाख लोगों को वैक्सीन लगाई गई है। और, और 7.2 परसेंट पॉपुलेशन ऐसी है घरों में जो कि वैक्सीन उनको वो वैक्सीन लगवाने नहीं आ सकते, उनको जो बेड रिडन है, सीरियस है, ओल्ड एज है, तो इनको घर पे जाके लगानी पड़ेगी। और एक बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है जो मैं बाद में बताऊंगा, ठीक है। और एक ये कि रशिया में इसमें मैक्सिमम डेथ हुई है 819 डेथ, और धारावी में कोई भी केस नहीं मिला। तो ए आमची मुंबई, ए आमची मुंबई, ए आमची मुंबई, तेरे को बोलने का अपन इधर छे आने का, तेरे इधर जाने का, इधर छे आने का, तेरे इधर जाने का।
मतलब कुछ नहीं पता चला मुझे। <laughs> यो यो हो गया हनी सिंह। रैप कहते हैं इसको शायद। पता नहीं यार। हमें तो वही सुना था। Paneer wrap, chicken wrap, soya wrap. हमारे दिल्ली में तो खाने पीने की बातें होती हैं, इससे ज़्यादा हमें पता नहीं होता कौन सा रैप। हम तो गोल गोल खा के हूँ संडे को हर संडे खा रहे होते हैं। नॉर्थ ईस्ट से एक अच्छी खबर है कि मिजोरम में 3.8 परसेंट पॉजिटिविटी रेट आ चुका है, लगातार केसेस कम होते जा रहे हैं नॉर्थ ईस्ट में, इससे अच्छी कोई बात हो नहीं सकती। और यूके यानी कि इंग्लैंड ने टेस्ट जो ट्रैवल करके वहाँ जा रहे हैं, मैं तो जाऊँगा नहीं खैर, मेरे लिए इसलिए खुशखबरी ज़्यादा नहीं है। उन्होंने रेट कम कर दिया आरटीपीसीआर के, पहले अट्ठासी पाउंड था, अब 68 पाउंड कर दिया, यानी 122 डॉलर था यूएस डॉलर, अब 94 डॉलर कर दिया, मतलब सौ डॉलर ही लगा लो, मतलब सात हज़ार के आसपास का टेस्ट। क्या कम कर दिया, एक तो वैसे दुखी आता हूँ। अब आते हैं गुड न्यूज़ पे। गुड न्यूज़ क्या है? गुड न्यूज़ ये है कि बड़े प्रेडिक्शन हुए थे इस वेव के बारे में, है ना। तो जी बहुत सारे लोगों ने बताया बच्चों को बहुत असर करेगी, देखते रहिएगा, कहीं ना जाइएगा, हमारा चैनल आपको पहली बार बता रहा है, ये बता रहा है, बहुत डराया गया था। थर्ड वेव आने वाली है, आ चुकी है, यहाँ पहुँच चुकी है, अब अगले स्टेशन पहुँच चुकी है। जैसे ट्रेन हो कोई, इनको पता चलेगा ट्रेन वहाँ से छूट चुकी है, अब स्टेशन पे आई, अब स्टेशन पे आई, अब यहाँ जाएगी, अब वहाँ जाएगी, बच्चों को लेके जाएगी, बड़ों को छोड़ के जाएगी। फालतू की बकवास सबने करी। लेकिन अब बड़े बड़े योद्धा, बड़े बड़े लोग भी वही कह रहे हैं जो हमने शुरू में ही बोल दिया था कि भैया ये वायरस अनप्रिडिक्टेबल है, इसका कोई भरोसा नहीं। डॉक्टर गुलेरिया ने भी बोल दिया, हालांकि इन्होंने भी बोला था शुरू में कि अगस्त में चांसेस हैं मेरे ख्याल से, अगर मैं गलत हूँ तो मैं माफ़ी मांग लेता हूँ, लेकिन इन्होंने बोला है, डॉक्टर गुलेरिया बहुत बड़े सम्मानित डॉक्टर हैं एम्स के, तो उन्होंने बोला है कि भाई बहुत वायरस अनप्रिडिक्टेबल है, कोई ज़रूरी नहीं सेकंड वेव थर्ड वेव आए ही आए, ये सब डिपेंड करेगा आपका बिहेवियर कैसा है, वायरस का म्यूटेशन कैसा है, इन सब चीज़ों में डिपेंड करेगा। तो कोई ज़रूरी नहीं है इस वायरस की, और कब आएगी कैसी आएगी ये पता नहीं, लेकिन ये पक्का कि सेकेंड वेव से ज़्यादा खतरनाक नहीं होगी। मैं तो हम पहले से कह रहे थे, हाँ हमारी सुनता कौन है, छोटे लोगों की कौन सुनता है, छोटे डॉक्टरों की, बड़े लोग बड़ी गल्लां, छोटे लोग छोटी गल्लां। चलो आज पंद्रह अगस्त है, क्या मूड खराब करना है ना। अच्छी खबर है जो भी दे, हाँ सानू की बस खबर अच्छी होनी चाहिए, कोई भी दे, तुम दो या हम दे, बस दे दे प्यार दे, ट्यूं ट्यूं प्यार दे दे हमें प्यार दे। भाई प्यार नहीं दे, हमें गुड न्यूज़ दे दे, कहीं से भी दो, कोई भी दो, हमें गुड न्यूज़ दो। इस समय माथा ऐसा वो हो चुका है, जिसका दिमाग का दही हो चुका है, तो इसलिए हमें सिर्फ इस समय गुड न्यूज़ चाहिए और कुछ नहीं चाहिए। और उम्मीद करता हूँ अगले पंद्रह अगस्त पे शायद ये कोरोना हमें नहीं मिलेगा और हम पूरे शान के साथ अपना पंद्रह अगस्त मना पाएंगे। इस बार थोड़ी सी गैदरिंग पे रिस्ट्रिक्शंस हैं, क्या करें यार, है ना, वो तो सबके लिए। तो इसी बात पे <clears throat> हर करम अपना करेंगे, हर करम अपना करेंगे, ऐ वतन तेरे लिए दिल दिया है जान भी देंगे, ऐ वतन तेरे लिए दिल दिया है जान भी देंगे। भाई जहाँ हम नहीं चाहते, हम इतना ही चाहते हैं कि आप मास्क लगा लो, हम यही चाहते हैं आप सोशल डिस्टेंसिंग का पालन कर लो, हम इतना ही चाहते हैं कि आप कोरोना को रोकने में मदद करो। देशभक्ति का नाम सिर्फ झंडा फहराना और देशभक्ति के नारे लगाना ही नहीं होता और चौड़ा सीना करके शोर मचाना ही देशभक्ति नहीं होता। देशभक्ति होता है कि अगर हम इस कोरोना काल में जितना कोरोना रोकने से, फैलने से रोक पाएँ अपने द्वारा या दूसरों के द्वारा, तो जितनी हम मदद कर सकते हैं बस वही है, ठीक है। तो इस बार कोविड पंद्रह अगस्त को डेडिकेटेड है और <laughs> पंद्रह अगस्त कोविड को डेडिकेटेड है। जो भी है, जैसा भी है, मेरा इंडिया सिर्फ मेरा है और किसी का नहीं। बाय।